बारिश का मौसम आते ही जहां लोगों की परेशानी बढ़ चुकी है, तो वहीं आपको बता दें कि Bihar में बारिश के दौरान आकाश से बिजली गिरने से अब तक पाँच लोगों की मौत की खबर सामने आ चुकी है, जिसमें से कि तीन की मौत नालंदा जिले में हुई है और एक बांका तो वहीं एक मधुबनी में हुई है। बतला दें कि इन मौतों के बाद सीएम नीतीश कुमार ने खुद ट्विटर पर ट्वीट की है और ट्विटर पर ट्वीट करते हुए यह जानकारी दी कि राज्य के तीन जिलों में वज्रपात से पाँच लोगों की मृत्यु हुई है, जो कि काफ़ी दुखद है। इसी के साथ उन्होंने संवेदना प्रकट करते हुए लिखा कि मृतकों के परिजनों को चार लाख रुपए दिया जाएगा। इसी के साथ आपको बता दें कि उन्होंने यह भी कहा कि सभी लोग खराब मौसम में पूरी सतर्कता बरतें। बारिश का मौसम आते ही जहां लोगों की परेशानी बढ़ चुकी है, तो वहीं आपको बतला दें कि Bihar में बारिश के दौरान आकाश से बिजली गिरने से पांच लोगों की मौत की खबर सामने आई है, जिनमें कि तीन नालंदा से हैं, एक बांका और एक मधुबनी से। बतला दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ट्विटर पर ट्वीट के जरिए संवेदना प्रकट की है और संवेदना प्रकट करते हुए उन्होंने लिखा कि राज्य के तीन जिलों में वज्रपात से पांच लोगों की मृत्यु हुई है, जो कि काफ़ी दुखद है। इसी के साथ उन्होंने यह भी कहा कि सभी मृतकों के परिजनों को चार लाख रुपए दिए जाएंगे। साथ ही उन्होंने सभी से खराब मौसम में पूरी सतर्कता बरतने को कहा है। इसी के साथ आपको बता दें कि आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा समय-समय पर सुझाव जारी किए जा रहे हैं, उनका पालन करने को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लोगों से अपील कर रहे हैं। इसी के साथ उन्होंने यह भी कहा कि खराब मौसम में घरों में रहें, सुरक्षित रहें। बता दें कि Bihar में मौसम का कहर लगातार जारी है और इस मौसम के कहर ने अब तक डेढ़ दर्जन लोगों की जान ले ली है। बतला दें कि राज्य में खराब मौसम की वजह से, वज्रपात की वजह से अब तक 16 लोगों की जान जा चुकी है। पूर्वी चंपारण के चार, भोजपुर सारण से तीन, पश्चिम चंपारण में दो, तो वहीं अररिया, बांका, मुजफ्फरपुर, सारण में एक एक व्यक्ति की आकाशीय बिजली गिरने से अब तक मौत हो चुकी है। बतला दें कि जिस तरीके से मौसम लगातार खराब हो रहा है और ऐसे में आकाश से बिजली गिरने से लोगों की मौतों की खबर सामने आ रही है, ऐसे में हम आप सभी से यही अपील करना चाहेंगे कि जैसे ही मौसम खराब हो, मौसम विभाग के द्वारा जो भी जानकारी आए उसका पालन करें और साथ ही खराब मौसम में घर से ना निकलें, खुद को सुरक्षित रखें। Bureau, city post live.